नमस्कार मैं डॉक्टर जनक सकलेचा पूरी दुनिया में ओमिक्रॉन बहुत तेजी से फैल रहा है ऐसे में ये जानना जरूरी है कि ओमिक्रॉन के क्या-क्या जरूरी सिम्टम्स है जो हमें पता होने चाहिए जिससे हम अपने परिवार वालों का और खुद का बचाव कर सके तो इस वीडियो में हम शॉर्ट में समझेंगे कि ओमिक्रॉन होने पर क्या-क्या लक्षन मिलते हैं साथ ही जानेंगे कि ओमिक्रॉन वेरियंट डेल्टा वेरियंट से किस तरह से अलग है देखी डेल्टा वेरियंट में पेशेंट को फीवर याने बुखार रहता था साथ में सूखी खासी और लॉस अफ टेस्ट एंड समेल देखा गया जबकि ओमिक्रॉन में जादतर पेशेंट को गले में दर्थ, सरदर्थ, ठकान, सरदी और जोडों में दर्थ की शिकायत देखी जा रही है जो डेल्टा वेरियंट था उसमें पेशेंट को लंग्स में इंफ्लमेशन होने के कारण पेशेंट को ब्रीधिंग प्रॉब्लम्स हो रही थी जिसकी वज़े से हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रुवत पड़ रही थी बट ओमिक्रॉन इतना सीवियर नहीं देखा जा रहा है इसे होम आईसोलेशन और प्रॉपर मेडिकेशन से भी ट्रीट किया जा सकता है हमने देखा कि ओमिक्रॉन के पेशेंट को अभी तक की रिसर्च के अनुसार बुखार, गले में दर्थ, खराश, सरदर्थ, वीकनेस याने ठकान और जोडों में दर्थ मैसूस होती है तो अगर कोई suspected patient हूँ, तो उसे सबसे पहले अपना RT-PCR टेस्ट कराना चाहिए, उसके साथ ही genome sequencing की जरुवत भी पड़ेगी और अगर ये positive आता है, तो आपको सबसे पहले isolate हो जाना चाहिए और immediately अपने डॉक्टर से consult करके medication start कर देनी चाहिए इस वीडियो में हमने short में देखा कि Omicron होने पर क्या के symptoms मिलते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे like करें, channel को subscribe करें मिलते हैं next वीडियो में, till then take care, be healthy and safe, thank you so much